तो फाइनली हमारे पास आ गया है एक और डिबबा यहां पर यह डिबबा है हमारे पास MI की तरफ से और यह फोन है इसमें MI10T Pro 5G जिसका मैंने आपको पहले ही बता दिया तो अपने यूट्यूब अपडेट में कि मैंने यह फोन आडर कर दिया है तो वैसे यह वाला डिबब का मुझे काफी हैवी लग रहा है तो कहीं इसमें इंट पथ्र नदाल दिया हो तो देखना पड़ेगा खोल के इसको तो अभी फिलहाल तो मुझे काफी लग रहा है हैवी का मतलब यह भी हो सकता है कि इन्होंने काफी अच्छी डबबे में प्रोटेक्शन दी हो और देख इस वारी से कर लेते हैं इस बॉक्स की यहां पर अन्बॉक्सिंग जिसमें यहां पर हमारे पास निकल के आएगा माइक का टैन टी प्रो फाइव जी और बॉक्स मुझे मैंने पहली आपको बता दिया है कि मॉक्स मुझे थोड़ा सा हैवी लग रहा है तो देखते हैं इसमें खोल केस को यहां पर प्रोटेक्शन तो कुछ खास नहीं देखने को मिली यह बॉक्स ही थोड़ा सबभारी लग रहे हम दो कि मैं और यहां पर बॉक्स बहुत ज्यादा है और ब्लाक और गयुक्त लिखा हूओ में और फ्रंट में आप देख सकते हैं यहां पर 108 MP कैमरा लिख रखा है और उसके लावा यहां पर बड़े-बड़ एक्ष्णों में लिख रखा है यहां पर 10T Pro 5G अब इसको अन्बॉक्स कर लेते हैं तो अब इस बॉक्स की यहां पर अन्बॉक्सिंग करेंगे अपने स्टाइल में तो फटा फटा से इसकी पॉपप वाली अन्बॉक्सिंग करके देख लेते हैं एक बार और यहां पर फ्रंट में लिखा है डिजाइन बाइज शामी यहां पर से में इजेक्टर टूल है आपको मैं दिखा देता हूं यह से में इजेक्टर टूल यहां पर लगा हुआ है और इसके लावा यहां पर हमें एक छोटा सा डॉंगल मिल रहा है जो की है इरफोन के लिए तो आप यहां पर देख सकते हैं यह जो डॉंगल दिया गया है कनवर्टर है हमारा 3.5 mm का टाइप सी से इसको भी हम साइट पर रख देते हैं और साथ में कुछ पेपर वाक यहां पर दिया गया है और साथ ही में दिया गया है हमें एक यहां पर टीप्यू कवर तो ठीक है अच्छी कॉलिटी है इसकी ठीक था काम कर देगा हमारे लिए औ और यहां पर जैसे कि अब देख सकते हो यह हमारे जिसको भी बचा देगा जिस काफी जदा यहां पर बाहर दिये गए हैं तो पीछे आप बहुत बड़ा बड़ा लेखा गया है चामी वैसे में मुझे यह चीज बिल्कुल पसंद नहीं है लेकिन फिर भी चलो इससे काम च अगर मैं प्रीमियम की बाद बोलूं तो मेरा एसे सारुजी थी तना प्रीमियम नहीं लगता इवन की रीसेंड़ी मैंने अभी 80 के इंबॉक्सिंग की थी तो यह उससे भी प्रीमियम लग रहा है मुझे बहुत ही ज़्यदा शांदार क्वालिटी दी गई है हाथ में और पिछे यहाँ पे इसको हम उताद देते हैं सबसे ज़्यदा मज़ा तो इसी चीज़ का है तो पीछे और फ्रंट दोनों हमें बहुत ही ज़्यदा प्रीमियम लुक आ रही है इसको दो मिनट के लिए साइट पर रखते हैं क्योंकि मेरा दिल इस पर आ गया है बहुत अच्छे से इसको साइट पर रख देते हैं बॉक्स में और देख लेते हैं क्या मिलता है यहां पर हमें टाइप सी टू टाइप सी नहीं मिल रही है आप देख सकते हैं यहां पर हमारे पास यहां पर पुराने वाली ही यूसबी वाली केबल मिल रही है यूसबी टू टाइप सी यह आप चेक कर सकते हैं यहां पर और यहां पर जो हमें चारजिंग ब्रिक देखने आपे देगी और यहां पे कुछ चार्ज 3 का स्पोर्ट दिया गया है आप यहां पे देख सकते और बॉक्स में फिलाल यही कुछ था बॉक्स काफी अपे प्रीमियम दिया गया है और अब देख लेते हैं सबसे important चीज ये इसकी look देखने में बहुत ही जदा शानदर look दी गई है और जो back का ये glass दिया गया है बहुत ही जदा शानदर है सबसे पहले इसकी थोड़ी सी बात कर लेते हैं ये front में जो display दिया गया है ये IPS LCD display है जो की 144Hz का display है और ये HDR10 को sport करता है लेकिन मैं आपको ये बात बता दूँ कि LCD की ओपर मज जाईएगा मैंने जितने भी reviews देखे हैं फिलहाल उन्होंने reviews में यही बोला है कि जो इनकी LCD इन्होंने लगाई है वो top class वाली LCD लगाई गई है और इसका मैं आपको review करके बताई दूँगा एक दो दिन में पता चली जाएगा और इसके लावा जो में जो front में जो display मिल रही है ये 6.67 inch की display है जो की Full HD Plus को sport करती है और जो front में जो आपको ये protection देखने को मिल जाती है वो है Gorilla Glass 5 की protection और बैक में भी आपको Gorilla Glass 5 की protection देखने को मिल जाती है जो की काफी अच्छी बात है और साइड में आपको यहाँ पर minimum का frame देखने को मिल जाता है जो की काफी यहाँ पर इस phone को premium लुक दे रहा है और पकड़ने में भी काफी प्रीमिम यहाँ पर लुक आ रही है और आगे की बात करें जो इस display में एक यहाँ पर camera दिया गया है single camera जो की 20 megapixel का इसके बारे में हम बात में बात कर लेंगे और यहाँ पर आप देख सकते है उसका वैसे box का यहाँ पर weight बहुत जदा निकल के आ रहा था मुझे नहीं पता इतना weight क्या क्यों दिखा रहे थे लेकिन यहाँ पर पकड़ने में मुझे इतना यह heavy नहीं लग रह और अगर इसकी मैं weight की बात करूं तो इसका weight यहाँ पर 218 grams है और इतना यह बारी नहीं लग रहा मुझे ठीक है इन हैंड फिलिंग इसकी काफी अच्छा है वैसे भी मुझे यहाँ पर बटन में दिया है जो इनका fingerprint sensor होता है साइड में आपको यहाँ पर वालिम रॉकर देखने को मिल जाएगा आपको उपर वाली साइट में माइक देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर साइड में आपको पूरी क्लीन लुक देखने को मिल रही है साइड पर यहाँ पर कुछ भी नहीं है यह वली साइड जो है रहोंने ब्रुकल क्लीन छोड़ दी है और नीचे आपको यहाँ पर स्पीकर देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर में स्टीर स्प भी गई है नीचे सिंगत्रे आप देख सकते हो और यहां पर ड्यू सिंग का स्पोर्ट यहां पर कार्ड का यहां पर कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है तो आप यहां पर कार्ड को इस नहीं कर सकते हैं तो इसकी 128 GB मेमरी है और more than sufficient है 128 GB और नीचे आपको देखने को मिल जाता है type C वाला port और किसी भी और किसी भी कोने में हमें आपे 3.5M jack नहीं देखने को मिलता तो आप उसके हिसाब से आप देख सकते हैं अब फटा फट इसको on कर लेते हैं एक बार जब तक यह on हो रहा है मैं आपको यहां पर बता देना चाहते हो जो camera दिया गया जो इस फोन का major highlight है यह दिया गया 108 MP का camera और इसी के साथ साथ में देखने को मिल जाता है 13 MP का ultra wide camera और 5 MP का यहां पर macro camera और साथ में जो यह चौथे नंबर पर दीगी है यहां पर हमें LED फ्लैश देखने को मिल जाती है और फ्रंट में camera दिया गया है और यह है 20 MP का सिंगल camera और camera यहां पर अब काफी देखने को मिल जाता है मैं आपको यहां पर लगा के दिखा देता हूं एक बार की कवर लगाने के बाद camera यह पर जाता है यह आप चेक कर सकते हो एक बार जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं आपको दिखा दिखा देता हूं यह जो cover इन्होंने दिया एसा डिजाइन किया है कि यह camera को protect कर रहा है यहां पर बम को तो यह आप यहां पर check कर सकते हो जब मैं गोड़ सब्वा नएक होई वो सको प्रोक्रान तो यह चीज विद यह पर यह कैमरा को यहांपे ट्रक्ट कर रहा है तो यह आपे काफी अच्छी चीज चीज आ कि तो इसको फटफट से एक बार रो सैट अप कर लेते हैं। तो आगी की बात सेटफ करने के बात करते हैं। ऑग तो können है टॉ27 इसको सेटक कर लिया है सबसे पहले म algorithिंगर प्रिंगर मीड का यह पर रिस्पाँस दिखा देता हुं कैसा है है फिंगर फूंट पूर की रहा है यह तो आप यहां पर देख सकते हो जीज एक पर प्रेस करने से यह एक प्रेस करने से खुल रहा है काफि आ पर फास्ट फिंगरप्रिंट सेंसर रिसपॉंस बहुत कर दिया है और यह बहुत ही जगार में आ स्क्रीन जो यह काफी बोला जारा था कि इसमें स्क्रीन है तो ऐसा कुछ मुझे देखने को नहीं मिला कि इसकी क्वालिटी बहुत बेकार है बहुत अच्छी क्वालिटी दी गई है और दूसरा यहां पर जो एपस इंस्टॉल्ड है उसको हम यहां पर अनिस्टॉल कर सकते है जैसे की जी थे उप देख सकते हो तो जैसे कि आप यहां पर यहां पर कर सकते हैं और यहां पर जलद को लोड नहीं किया बहुत ही कम लिमिक्ड़ डाली होगी है इसके ुर्हां पहलब यहां पर आपक्रेडिट हैं इसको हम यहां पर आ cancer कर देते में किर धीत Цुबी Navy को यहां पर MIPay को भी हम यहां पर अनिस्टाल कर देते हैं यहां पर MIPay आप देख सकते हो और आप यहां पर देख सकते हो तो मेरा यहां पर अरभी यहां पर यहां पर नहीं को मिर रहा है मैंने का मिर यहां पर टेस्ट करके देख लिया है आपको यहां पर चेक कर सकते हो तो आप इसका focus आप चेक कर सकते हो किसना यहां पर शांदार है और यह मैंने एक यहां पर पिक्चर ली थी और दो-तिन पिक्चर ली हैं यहां पर इंडो लाइटिंग में आप देख सकते हो कैसी यहां पर क्रेटी देखने को मिर रही है हमें इसके लाबा यह फोटो आपको दिखा देता हूं सिंपल फोटो ली गई है डिटेलिंग काफी अच्छी दी गई है इस फोटो में इनीशियल जो मेरा कैमरा का जो मैंने अभी रिव्यू किया है वह अच्छा ही गया है आपको इसका फूल कैमरा कंपैरिजन आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा एक दू दिन में आपको वीडियो बनाके दिखा दूँगा तो अगर मैं यहां पे मॉडल की बात कुरू के ओपर बेस्ट है यहां पर हमें स्नैपड्राइगन का 865 प्लस नहीं दिया गया है जो कि यहां पर थोड़ा सा निराश्य जनक हो जाता है कि हम कोई यहां पर लेटस फ्लैक्शिप डिवाइस ले रहे हैं और उसमें लेटस पर जासा देखने को ना मिले तो थोड़ा सा य अभी वो 46-47 के राउंड भिक रहा है तो काफी यहां पर क्लोज कॉंपेडिशन हो जाता है कॉस्ट के साफ से उसको भी हम यहां पर कंपेर करके देख लेंगे तो यह तो थी मेरी अन्बॉक्सिंग वीडियो यहां पर M.I.K.T.PRO की अभी फिलाल जो आप वीडियो देख इंक्लूट कर दिया है यहां पर M.I.T.PRO से ही यह शूट हो रही है यहां पर M.I.T.PRO से तो इसकी आप वीडियो कॉलिटी का भी यहां पर थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हो जो मेरे इनीशिल इंप्रेशन से इस फोन को ले कि काफी पॉसिटिव रहे हैं मुझे कैमरा इसको बहुत ही जदा शांदा लगा और स्पेशली इसका 144Hz का रिफ्रेश रेट जो कि यहां पर पर पूरी पूरी टकर दे रहा है जैसे कि आपको पता ही है कि मेरे पास अरो जी थी है तो उसके साथ इसका स्पीड टेस्ट और उसके साथ इसका 144Hz वाला और स्क्रीन का जो आपको यहां पर comparison करके दिखा दोंगा और आप चेक कर लिए खुद बाखुद कैसा यहां पर आपको experience देखने को मिल जाएगा MI के फोन में वैसे यहां पर मैं MI का फैन नहीं हूं लेकिन इस फोन को यहां पर इनीशली यूज़ करने के बाद यहां पर मुझे लग रहा है क कि MI ने काफी अच्छी यहां पर चीज निकाली है और कैमरा इसका बहुत ज़्यदा लाजबाब तो मैं इसकी काफी तारीफ कर चूँ हैं कैमरा की तो इसका फुल कैमरा का मेरी अन्बॉक्स की वीडियो इसकी और वीडियो जल्दी आपके पास आ जाएंगी तो मैं उमीद करता हूं कि मेरी यह वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और मेरे इस चानल को सब्स्राइब करना मत बूलें तो मिलते हैं ऐसी एक नेक्स्ट वीडियो में